दोस्तों आज के स्विटों से बात करने वाला हूं Realme 8 स्मार्टफुन में Android 12 यानी Realme Y 3.0 के अपडेट के बारे में अब यहाँ पर काफी लोग का ये कुशन आ रहा है कि Realme 8 स्मार्टफुन को हम यूज कर रहे है Realme 8 Pro स्मार्टफुन को हम यूज कर रहे हैं अभी तक Android 12 का अपडेट नहीं मिला है तो Realme 8 स्रीज में Android 12 का अपडेट कब आपको देखने को मिलने वाला है अब यहाँ आपको यहाँ पर Android 12 का अपडेट देखने को मिलेगा तो वीडियो को ला सकते रहेगा इसके साथ अगर आपने अभी तक चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजेगा अब यहाँ पर आपसे बात करो Realme 8 और Realme 8 Pro स्मार्टफून में Android 12 के अपडेट के बारे में तो सबसे पहला कोश्चन आता है काफी लोग यह भी पूछते हैं कि क्या यह जो स्मार्टफून है वो Android 12 यानि Realme UI 3.0 के अपडेट के लिए इलिजिबल है या फिर नहीं है तो मैं आपको एक चीज यहाँ पर 100% कनफर्म बता दू कि यह स्मार्टफून Android 12 के लिए eligible है Realme 8 और Realme 8 Pro ये दोनों smartphone Android 12 के लिए eligible है और इन दोनों smartphone में आपको Android 12 का update देखने को मिलेगा अब यहाँ पर अगला question आता है कि आखिर कब देखने को मिलेगा कब हम यहाँ पर इन स्मार्टफोन में Android 12 को update कर पाएंगे तो यहाँ पर मैं आपको यह बता दो कि company ने यह कहा है कि Android 12 का जो update है वो Realme 8 सिरीज में आपको देखने को मिलेगा 2022 की quarter first में 2022 quarter first मतलब आप यह मान करके चाल सकते हैं कि आपको March अप्रील की महीने में यह जो update है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा Realme 8 और Realme 8 Pro दोनों स्मार्टफोन में यहाँ पर software update के थुरू यह जो update है वो आपको provide किया जाएगा तो आपको quarter first का wait करना पड़ेगा 2022 का तब यह जो update है आपको देखने को मिलेगा और उसके पहले आपको security patch update यहाँ पर Android 11 का ही देखने को मिलेगा in fact December के महीने काफी security patch update काफी लोगों के स्मार्टफोन में आ गया होगा अब दोसों बात आती है कि Android 12 का update आने के बाद में क्या कुछ changes हमें देखने को मिलेंगे दोसों फिलाल अभी जादे कुछ information नहीं है कि क्या actual में Realme 8 स्मार्टफोन में changes आएंगे लेकिन यहाँ पर आपको notification panel application के icons, animation और यहाँ पर काफी सारे नए features भी add किये जाएंगे तो यह कुछ detail है इस स्मार्टफोन के बारे में अब क्या आप यहाँ पर Realme 8 या फिर Realme 8 Pro स्मार्टफोन को यूज कर रहे हैं और क्या आप Android 12 के अपडेट का वेट कर रहे हैं जरूर से अपना opinion मुझे comment box में comment करके बताएगा अब दोस्तों इता उस वीडियो में अगर आप को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करेगा इसके साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी अभी सब्सक्राइब करेजेगा